नाम ये एक मोटिवेशनल कम स्पिरिचुअल सेशन है, जिसमें हम भगवान की बातें करेंगे, पर उसमें अधिकतर चीज़ें भगवान के जीवन से जो सीख मिली है वो होगी, और वो योगीराज कृष्ण के नाम से हम इसे बुला रहे हैं, क्योंकि कृष्ण को हम सभी छोटे कन्हैया, लड्डू गोपाल, माखन चोरी, रासलीला, बाल लीलाएँ, इन सभी के रूप में तो अच्छे से जानते हैं, बट जो कृष्ण का योगीराज रूप है, उनके जीवन से जो सीख है, एक ऐसी सीख जो हर व्यक्ति को अपने जीवन में आगे लेकर जा सकती है। हम आज चाहे एम बी ए कॉलेजेस है, चाहे इंजीनियरिंग कॉलेजेस है, हम सभी देख रहे हैं कि गीता का ज्ञान दिया जा रहा है, क्योंकि उन्हें पता है कि इससे आपको मेंटली इतना स्ट्रॉन्ग किया जाता है कि आप हर चीज़ से लड़ सकते हैं, बड़ी से बड़ी पढ़ाई कर सकते हैं। तो लीडरशिप क्वालिटीज़ है, या फिर सक्सेसफुल होना है, या घर संभालना है, हर चीज़ में ऑफिसेज में आपके एम्प्लॉयज़ जो है उनको गीता पढ़ाई जा रही है, तो कुछ तो है इसमें। तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये सेशन किया जा रहा है, और ये ख़ास करके यूथ के लिए है, क्योंकि जिस तरीके के कंपटीशन को आज यूथ फेस कर रहा है, हर जगह बहुत कंपटीशन है, पढ़ाई में बहुत कंपटीशन है, कट ऑफ्स इतने हाई हो चुके हैं, एक्सपेक्टेशन इतनी बढ़ गई है, हर पेरेंट को चाहिए कि उनके घर में एक टॉपर निकले। <laughs> तो उस वक्त हम भूल जा रहे हैं कि वो भी बच्चे हैं, वो भी इंसान हैं, लेकिन उनको मेंटली कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाए, ये इससे अच्छा उदाहरण, कृष्ण से अच्छा उदाहरण और कोई हो नहीं सकता। तो मेन हमारा ध्यान यूथ की तरफ है कि उनको आध्यात्म से जोड़ते हुए कैसे आप आगे बढ़ सकते हैं, वो सिखाया जाए। तो यही ये कार्यक्रम है, और इसमें हम, हमने सबसे पहले जिसे हम, जिनकी हमें याद आई वो महेश अंकल है, और उनके पिताजी, दादाजी, उनकी खुशी में हमने जब पहली बार कथा की थी तब परिवार का जो आनंद देखा था, जो संस्कार देखे थे, जो माहौल देखा था, तो इस प्रसंग के बारे में जब हमें याद आया कि अब करना है, सब तैयारियां हो चुकी है, तो इनका ही पहला नाम हमें याद आया और हम पहली शुरुआत ही यहाँ से कर रहे हैं। तो जैसा मैंने कहा, जब शुरुआत इतनी अच्छी है तो अपने आप ही कार्यक्रम अच्छा होने वाला है।
मी जितेंद्र बिहानी आणि बंगडीवाला परिवारतर्फे मी आत्ता इथे सूचित करतो आहे की माझे दिवंगत वडील पूज्य श्यामसुंदरजी बिहानी यांच्या स्मृतीमध्ये आम्ही योगीराज कृष्ण हा आदरणीय जया किशोरीजी यांच्या सन्मुखाने एक व्याख्यान ठेवलेला आहे. याला व्याख्यान नाव देण्यापेक्षा हा एक मोटिवेशनल स्पीक असा आपण स्पीच आपण ह्याला सांगू, कारण त्यांनी याच्यात फक्त जो मेन फोकस आहे त्यांचा तो तरुण लोकांसाठी आहे. आजच्या युगातले जे कॉम्पिटिशन्स चालू आहे, जो स्ट्रेस आहे, जो प्रेशर आहे लोकांवर, ह्याला कसं डील करायचं, आणि दुसरं श्रीकृष्णाच्या जीवनातलं एक अनेक नवीन पैलू ते दाखवणार आहे. असा एक अतिशय सुंदर तीन तासाचा हा कार्यक्रम माऊली संकुलमध्ये आज दिनांक चार ऑक्टोबर रोजी संध्याकाळी पाच वाजता आपण आयोजित केलेला आहे बंगडीवाला परिवारातर्फे. मी हे सर्वांना सूचित करतो. धन्यवाद.